मेरे प्यारे बचों, आप लोगों ने Lesson No.12 पार्ट कारक विचार पड़ा इसमें, आप लोगों को मैंने वैसे ये सारी संग्या की परिबाशा वगरा लिखा दी, फिर करताने कर्म को ये चिन वगरा भी लिखा दिये थे अब इसमें जो Qution दिये हुए है वो सारे के सारे तीनो Qution इस Matter में हैं तो मेरे प्यारे बचों सबसे पहले आप Qution देखें कारक किसे कहते हैं तो इसका अंसर देखें क्रिया के सिर्थी में जो साक्षात कारण होता है उसे कारक कहते हैं तो यह इसकी परिपाशा हो गई ओके तो यह फर्स लाइन इस फर्स का अंसर हो जाएगी दूसरा अंसर है संस्कित में कितने कारक होते हैं तो मेरे प्यारे बचों आपकी सेकंड रोम में क्या लिखा होगा है वस्तुत संस्कित पाशा में च्छ कारक होते हैं करता, करम, कारण, संपरदान, अपादान, अधिकरण तो आपको भी कह लिखना है कि ये लिखना है कि संस्कित में कारक 6 होती है इन 6 के नाम करता, करम, कारण, संपरदान, अपादान और अधिकरण तो यहां से यहां तक आपको इसका अंसर लिखना है नेक्स्ट अंसर है क्या संबंद वर संभोधन कारक है तो मेरे प्यारे बच्चों आपके इसी के जस्ट इसके आगे नीचे ये लाइन लिखे भी है संबंद और संभोधन के को संस्कित के संस्कित में कारक नहीं माना जाता है तो आपका अंसर सीधा रोगा क्या संबन्द संब्दन कारक है तो हम लिखेंगे नहीं नहीं संस्कृत पाषा में संबन्द और संब्दन कारक नहीं है तो मेरे प्यारे भचों तीनों के question मैंने आपको बता दिये हैं और वैसे हम already is matter के बारे में हमने चर्चा कर चुके हैं आंसर कहां कहां है, ये भी मैंने बता दिया है, तो आप लोगों को ये तीने क्यूशन आपको सेल्फ करने आओ, और फिर भी अगर कोई डाउट होता है, तो आप ये डाउट अपने फॉन करके ये वाट्सप से पूस सकते हैं, ओके, बाई.